जै श्री रादे भक्तों 2023 में कब कब पड़ रही हैं कौन सी एकादशियां और उनके पारण का महुर्द क्या होगा तो चलिए शुरू करते हैं दो जनवरी को आ रही है पुत्रदा एकादशी इसके बाद 18 जनवरी को आएगी शट्तिला एकादशी शट्तिला एकादशी के पारण का समय नीचे दिया हुआ है अगली एकादशी एक फरवरी 2023 को आएगी जया एकादशी जया एकादशी के बाद 16 और 17 फरवरी को आएगी विजया एकादशी जिसका वरत 17 फरवरी को रखना ज़ादा अच्छा होगा क्योंकि इस दिन 30 सपर्ष महादवादशी भी होगी अगली एकादशी तीन मार्च को आ रही है आमलकी एकादशी इसके बाद 18 मार्च को आएगी पाप मूचनी एकादशी पाप मूचनी एकादशी के बाद 1 और 2 अप्रेल को आएगी कामदा एकादशी एक को ग्रहस्तों के लिए और दो को वैश्नव के लिए इसके बाद 16 अप्रेल को आएगी वरूथनी एकादशी इसके बाद आएगी एक माई को मुहिनी एकादशी मुहिनी एकादशी के बाद जो अगली एकादशी आ रही है वो है 15 मई को अपरा एकादशी अपरा एकादशी के बाद अगली एकादशी आएगी 31 मई को निरजला एकादशी जो साल की सबसे बड़ी एकादशी होती है और ये त्री स्पर्ष के साथ आ रही है इसके बाद अगली एकादशी आएगी 14 जून को योगिनी एकादशी योगिनी एकादशी के बाद आ रही है 29 जून को देव शैनी एकादशी जिस दिन साथे देवता शैन के लिए जाएंगे और चतुर मास की भी शुरुआत होगी इसके बाद 13 जुलाई को आ रही है कामिका एकादशी कामिका एकादशी के बाद अगली एकादशी आएगी 29 जुलाई को पदमिनी एकादशी पद्विनी एकादशी अधिक मास की एकादशी होती है इसके बाद अगली अधिक मास की एकादशी परम एकादशी आएगी 12 अगस्त 2023 को परम एकादशी के बाद आएगी शामण पुत्रदा एकादशी 27 अगस्त 2023 को इसके बाद 10 सितंबर 2023 को आएगी आजा एकादशी, आजा एकादशी के बाद आएगी परिवर्तिनी एकादशी 25 और 26 सितंबर को, 25 तारीक को ग्रहस्तों के लिए और 26 तारीक को वैशनों परिवर्तिनी एकादशी होगी, इसके बाद 10 अक्टूबर को आ रही है इंद्रा एक पित्रपक्ष की इस एकादशी के बाद 25 अक्टूबर को आएगी पापांकुशा एकादशी के बाद 9 नवंबर को आएगी रमा एकादशी जो मालक्षमी के पूचन के लिए बहुती विशेश होती है और इसके बाद 23 नवंबर को आएगी देव उठनी एकादशी यानि पन्ना एकादशी 8 दिसंबर को ग्रहस्तों के लिए और 9 दिसंबर को वैश्नव उत्पन्ना एकादशी होगी इसके बाद 22 और 23 दिसंबर को होगी मुक्षदा एकादशी 22 दिसंबर को ग्रहस्तों के लिए और 23 दिसंबर के दिन मुक्षदा एकादशी होगी वैश्नवों के लिए तो ये थी जानकारियां 2023 की सभी एकादशियों की मुहुर्थ और पारण के समय के साथ हम आशा करते हैं ये जानकारियां आपके लिए उपयोगी होंगी नमो नारायन